हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं चैप्टर टू Brain Teasers और question number one capital B part और इसके भी फाइव सब parts हैं। तो एक एक करके हम करेंगे। मैं एक बार आपको बुक दिखा देता हूँ। इसमें एक क्वेश्चन ये है, एक ये है, एक ये है, एक ये है और एक ये है। तो एक एक करके हम सारे क्वेश्चंस करेंगे। फर्स्ट है A part, find the number whose cube is one seven two eight. तो हम लिखेंगे, आपने पढ़ा हुआ है कि twelve twelve jar one forty four, one forty four twelve jar one seven two eight. तो उसने पूछा था कि find the number whose cube is this. तो आप लिखोगे the cube of twelve is one seven two eight. उसने नंबर ही पूछा था तो सिंपली नंबर जो है वो ट्वेल्व आएगा। इसकी कोई ऑप्शन नहीं दी गई है, इसलिए आपको ये सॉल्व करके ही दिखाना है। उसके बाद two hundred sixteen into minus one twenty five और इसका क्यूब रूट है, राइट। तो यहाँ एक प्रॉपर्टी लगेगी, ए मल्टीप्लाइड बी, उसका जो क्यूब रूट होता है किसके बराबर होता है, ए का cube root separate multiplied by B का क्यूब रूट सेपरेट। ओके, अब यहाँ पर ए की जगह तो टू सिक्सटीन है, तो आपने टू सिक्सटीन का क्यूब रूट कर लेना है ऐसे, मल्टीप्लाइड ये माइनस वन बाहर ले आओ और उसके बाद अंदर वन ट्वेंटी फाइव का क्यूब रूट, राइट। तो टू सिक्सटीन जो है वो सिक्स को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करने पर ऑब्टेन होता है, तो आपने टू सिक्सटीन को लिख दिया six into six into six और उसका cube root multiplied minus one. फिर इसी तरह से क्यूब रूट का साइन लगाया, वन ट्वेंटी फाइव को five into five into five लिख दिया, एक ग्रुप ये बना, एक ये बन गया। तो आप इसको ग्रुप में से सिक्स बाहर निकाल लोगे, माइनस वन माइनस वन ही रहेगा, और ग्रुप में से five into five into five में से एक फाइव बाहर ले लोगे, तो six five jar thirty along with negative sign, तो इसका आंसर है माइनस थर्टी। अब ये क्वेश्चन दो नंबर में आए तो आप डिटेल में कर दो, एक नंबर में आए तो आप चाहे ब्रीफ में करो, और इवन आंसर भी इसका वन मार्क में सही होगा। अगला क्वेश्चन है, एक नंबर दे रखा है zero point one two three four five one और उसका क्यूब रूट, कि इस नंबर का क्यूब रूट फाइंड आउट करो। तो अगर आप zero point zero one into zero point zero one into zero point zero one करोगे तो आपको ये नंबर मिलेगा। कैसे? One two three four five six, one two three four five six. तो उसी तरह से आपने zero point zero one into zero point zero one into zero point zero one लिया और क्यूब रूट का साइन लगा दिया।
अब ये इसका एक ग्रुप बन गया, तो 0.01 उसमें से आपने एक बार लिख लिया, तो इस नंबर का क्यूब रूट जो है वो 0.01 होगा। अब करते हैं D sub part. D sub part में बोला गया कि 1715 को किस स्मॉलेस्ट नंबर से डिवाइड करें कि क्वोशेंट जो है वो परफेक्ट क्यूब बन जाए। तो आप इसको 3 से चेक करो, five plus one six, six plus seven thirteen and one fourteen. Five से करेंगे, फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन, टू सेवनटीन ट्वेंटी वन, फाइव फोर ज़ार ट्वेंटी वन, फाइव थ्री ज़ार। अब तो ये 5 से नहीं जाएगा, अब 7 से, सेवन फोर ज़ार ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट में कितने डालें कि थर्टी फोर बन जाए 6, तो यहाँ सिक्सटी थ्री बन गया, सेवन नाइन ज़ार सिक्सटी थ्री और सेवन वन ज़ार सेवन लास्ट, राइट। तो वन सेवन वन फाइव किसके बराबर आएगा, five into seven into seven into seven. तो ये बन गया इसका एक ग्रुप। क्वेश्चन है कि 1715 को किस स्मॉलेस्ट नंबर से डिवाइड करें ताकि ये परफेक्ट क्यूब बन जाए। तो वो नेचुरली 5 ही होगा, क्योंकि ये 5 एक एक्स्ट्रा नंबर है जो इसको एक क्यूब बनने नहीं दे रहा। तो आप लिख दोगे रिक्वायर्ड, अगर ये 5 ना हो तो नेचुरली ये एक ट्रिपलेट्स का ग्रुप बन गया और क्यूब बनेगा। Smallest required smallest number is equal to 5, means ये जो ऐसा नंबर है इससे अगर हम 1715 को डिवाइड कर दें तो आपके पास जो नंबर है वो परफेक्ट क्यूब बन जाएगा। ओके, अब करते हैं ई सब पार्ट। 0.512 अपॉन 0.343, इस नंबर का आपने क्या करना है, क्यूब रूट फाइंड आउट करना है, राइट। तो डेसिमल की शिफ्टिंग आपने पहले छोटी क्लासेस में पढ़ रखी है। डेसिमल अगर 3 डिजिट राइट शिफ्ट करेगा तो डिनोमिनेटर में भी वो 3 डिजिट राइट ही शिफ्ट करेगा। तो ये आपके पास आ जाएगा 512 अपॉन 343 का क्यूब रूट। अब आप यहाँ ये प्रॉपर्टी लगा दो, ए अपॉन बी का cube root is equal to A cube root separate upon B cube root separate. तो आप इसको 512 क्यूब रूट को अलग कर सकते हो, अपॉन 343 के क्यूब रूट को आप अलग कर दो, राइट। तो 512 जो है वो कैसे आता है, 8 को कितनी बार मल्टीप्लाई करके 3 बार, एट एट हज़ार सिक्सटी फोर, एट हज़ार फाइव हंड्रेड ट्वेल्व अपॉन फिर से क्यूब रूट का साइन ये आ जाएगा seven into seven into seven. तो ये इसका एक ग्रुप बन गया, इसका एक ग्रुप बन गया, राइट। तो ग्रुप में से एक नंबर जो है वो एक बार लेना होता है, तो एट आपने ले लिया और नीचे जो है वो सेवन ले लिया। तो all these were the solutions of all five parts of Brain Teasers question number one capital B part. Hope you have understood the solution of all the parts explained in this video. Thank you.